हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल ajijmathteaching में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस video में हम सीखने वाले हैं कि जो एक आना सोना होता है इसमें कितने ग्राम होते हैं, इसका मैंने एक video बना दिया है जिसमें मैंने डिटेल के साथ बताया है। ठीक, तो इस video में हम जानने वाले हैं कि जो 4 आना सोना होगा इसमें कितने ग्राम होंगे, इसको मैं आपको इस video में निकाल कर दिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। ठीक है कि किसमें इसमें किसने आ, कितना आना के सोना होगा एक ग्राम में, यानी कि एक आना सोना में कितने ग्राम होंगे, इसको हम सीखने वाले इस video में। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, video पसंद आए video को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों आज से मैं आपको एक ज़रूर सूचना दे दूं कि जो आप जब मैं जब भी मैं ये video अपलोड करूँगा यूट्यूब पर, तो शाम छः बजे सिक्स पी एम शाम को छः बजे मैं आपको आज से video अपलोड करूँगा। ठीक है, तो आप छः बजे आप तैयार रहिएगा, आपको छः बजे रोज़ाना video मिलेगी शाम को। ठीक, तो हम चलिए अपने सवाल को हल करते हैं। तो एक आना सोना में कितने ग्राम होते हैं दोस्तों? तो पहले ये मैं बता दूं कि जो एक आना जो सोना है इसमें कितने होते हैं, जीरो दशमलव छः दो पाँच, जीरो दशमलव छः दो पाँच ग्राम होते हैं। इसका मैंने एक video बना दिया है, आपको वो video देखना चाहते हैं तो इस video के लास्ट में वो मिल जाएगी। ठीक है, उसमें मैंने डिटेल के साथ बताया है निकाल कर कि कितने कैसे ये जीरो दशमलव छः दो ग्राम आया है। ठीक, तो ये हो गया एक आना सोना में इतने ग्राम होते हैं, तो हमें पता करना है कि 4 आना सोना में कितने ग्राम हो जाएंगे। ठीक है, तो देखो एक आना में जीरो दशमलव छः दो पाँच ग्राम, तो 4 आना में क्या होगा, अगर जैसे कि 2 आना में बात करेंगे तो 2 आना बराबर 2 आना सोना में कितने ग्राम हो जाएंगे, क्या करेंगे 2 गुणे एक आना के इसमें गुणा कर देंगे, एक आना सोना का इसमें गुणा कर देंगे। ठीक है, क्योंकि 2 आने का निकालना है तो एक आना के इसमें गुणा कर देंगे 2 में, तो 2 गुणे एक आना कितना है जीरो दशमलव छः दो पाँच ग्राम। ठीक, जब गुणा करेंगे कितना होगा, दो पाँच दस के जीरो हासिल लगा एक, दो दूने के चार एक पाँच, दो छः के बारह, तीन अंक पर दशमलव, तीन अंक पर दशमलव लगा देंगे, कितना हुआ एक दशमलव दो पाँच जीरो ग्राम। 2 आना में एक दशमलव दो पाँच जीरो ग्राम हो गया, तो हमें कितने का निकालना है, 4 आने का। तो क्या करेंगे, 4 आना सोना बराबर 4 गुणे एक आना का गुणा कर देंगे कि एक आना में क्या कितना है जीरो दशमलव छः दो पाँच ग्राम। ठीक है, गुणा कर दीजिए, कितना हो जाएगा, चार पंजे बीस के जीरो हासिल लगा दो, चार दूनी का आठ, दो दस के जीरो हासिल लगा एक, चार छः का चौबीस एक पच्चीस, ये हो गया तीन अंक पर दशमलव है, एक दो तीन, तो तीन अंक पर दशमलव लगा देंगे, तो कितना निकल के आया दो दशमलव पाँच ग्राम। क्योंकि लास्ट में जीरो है तो इसको लिखने का कोई मतलब नहीं रहता है। ठीक है, तो 4 आना में कितने नहीं निकल आया, दो दशमलव पाँच ग्राम।
यानी क्या होता है चार आना में ज़ीरो ज़ीरो दशमलव दो पाँच, सॉरी, दो दशमलव पाँच ग्राम हो जाएँगे एक चार आना सोना में। तो I hope दोस्तों आपको video अच्छी लगी होगी। इस तरीके से हम निकालना सीखते हैं। तो अगर video अच्छी लगी तो video को लाइक कर देना, चैनल पहली बार सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं एक नए video में।